Hello friends, Rakshabandhan की तैयारी ज़ोरों शोरों पर है और इसीलिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही बजट फ्रेंडली रेसिपी जो 20 मिनट में बनकर तैयार होगी और साथ ही एक कप बेसन से बनाई गई है और एक किलो बर्फ़ी आपकी बनके तैयार हुई है। आप देख सकते हैं कि इसका जो टेक्सचर है, इसका जो लुक है, वो सब कुछ मार्केट वाला है और जब आप खुद बनाओगे तो आप खुद बोलोगे कि कितनी अच्छी रेसिपी है। साथ ही ये हाइजेनिक भी है और इसमें कोई भी ऐसा केमिकल यूज़ नहीं किया गया जो किसी के लिए भी हार्मफुल हो। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए आधा कप देसी घी। मैंने देसी घी को थोड़ा गर्म कर लिया था जिससे उसका थोड़ा कच्चापन निकल जाए। उसके बाद मैंने इसमें डाला है एक कप बेसन। बेसन को डालने के बाद थोड़ा चलाना है और गैस कर देनी है बिल्कुल स्लो। स्लो गैस करने के बाद अब हम यहाँ पर लेंगे दूसरा इंग्रेडिएंट जो कि है मैदा। मैदा यहाँ पर आपको लेनी है बेसन से आधी, यानी एक कप हमने बेसन लिया है और आधा कप हम लेंगे यहाँ पर मैदा। और इसको हमें अब भूनना है। मीडियम हीट पर आप इसको पहले एक दो मिनट भूनिए, जिससे हमारी जो कढ़ाई का टेम्परेचर है वो सही हो जाए। और उसके बाद आप गैस स्लो कर दीजिए, नहीं तो आपकी जो कढ़ाई की तली में है वो बेसन और ये मैदा दोनों ही बारीक है, वो लगनी शुरू हो जाएगी, जिससे इसका जो कलर है वो थोड़ा पिंक पिंक गोल्डन गोल्डन हो जाएगा। लेकिन हमें इसका कलर चेंज नहीं होने देना, मतलब कलर भी चेंज नहीं होने देना और इसको हमें भूनना भी है। भूनते भूनते आप देखोगे कि ये ना थोड़ा थोड़ा घी छोड़ने लगेगी। मतलब शुरू में तो ये हार्ड था हमारा मिक्सचर, लेकिन बाद में जैसे जैसे आप इसको भूनोगे तो ये सॉफ्ट होता चला जाएगा। ये देखिए अभी दिखाई भी दे रहा है इसका टेक्सचर। यहाँ पर हम ट्राई करेंगे पानी का छींटा मार के। पानी का छींटा मारने के बाद अगर इसमें झंझनाहट होती है, जैसे हलवा बनाते हुए साउंड होती है, तो समझिए कि हमारा जो ये मिक्सचर है बेसन का और मैदा का वो अच्छे से भुन चुका है। और मुझे लगभग इसमें लगभग क्या बिल्कुल एग्जैक्टली मैं बताती हूँ, सिर्फ 10 मिनट लगी है। मैंने इसको टाइम देखकर भुना है, 10 मिनट में ये अच्छे से भुन गया। अब हम इसको उतार के रख देंगे एक तरफ और यहाँ पर हम लेंगे एक बर्तन जिसमें हम लेंगे चीनी। चीनी हमें यहाँ पर इतनी ही लेनी है जितना कि हमने बेसन और मैदा लिया था, यानी डेढ़ कप। एक कप बेसन लिया था, आधा कप मैदा लिया था, तो डेढ़ कप चीनी ली। अब जितनी चीनी ली है उसका आधा लेंगे हम पानी, यानी थ्री फोर्थ कप या पौन कप जिसको हम बोल सकते हैं, उससे हम मेज़र करके इसमें पानी डालेंगे और इसको हम चलाएंगे। और जैसे ही हम इसको चलाएंगे दो मिनट बाद ही इसमें उबाल आ जाएगा। उबाल आने के बाद टाइम देखकर सिर्फ एक मिनट आपको इसको उबाल देना है, सिर्फ एक मिनट। उसके बाद आप देखोगे कि इस तरीके से एक तार की चाशनी बनकर तैयार हो गई है आपकी। तो गैस बंद करके फिर आप जो हमारा मिक्सचर था कढ़ाई में उसको हम लेंगे और उसमें ये चाशनी डाल देंगे। ध्यान रहे यहाँ पर मैंने अभी गैस ऑन नहीं की है। अब जैसे ही मैं इसको चलाना शुरू करती हूँ तो मैं गैस ऑन कर देती हूँ।
और जब तक मैं इसको अच्छे से मिक्स ना कर लूँ, मुझे दो से तीन मिनट लगेगी इसको मिक्स करने में, तब तक मैं गैस को स्लो ही रखूँगी। और एक उबाल देते ही, जैसे आपने देखा मैंने इसको सिर्फ एक उबाल दिया है और मैंने गैस ऑफ कर दी। अब मैं इसमें यहाँ पर क्या करूँगी, अगर आप पहली बार ये मिठाई बना रहे हैं तो आप इसमें नारियल का बुरादा यहाँ पर आधा कप ऐड कर दीजिए। उससे आपका जो डर रहेगा कि कभी ना जमे ना जमे तो वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। आप बेफिक्र होकर ये बर्फ़ी बनाइए और नारियल का बुरादा मिलाकर आप इसको कर दीजिए अच्छे से मिक्स और इसको ठंडा होने दीजिए। ठंडा होने के बाद इसका जो टेक्सचर है वो कुछ इस तरह का होगा। ये देखिए कितना हार्ड हो गया। तो अब आप किसी बर्तन में जिसमें आपको ये जमाना है उसमें घी लगाकर रख लीजिए। पहले ही मैंने पहले ही घी लगाकर रखा था ट्रे में। अब मैं इसको इसमें पलट लूँगी। इसमें पलटकर मैं इसको हाथ से थपथपाकर, हाथ पे थोड़ा चिकनाई लगाकर और इसको हाथ से फैलाकर सेट कर दूँगी। उसके बाद आप इस पर कोई भी मन चाहे ड्राई फ्रूट्स गार्निशिंग के लिए लगा सकते हैं। यहाँ पर मैं दो बातें मेंशन करूँगी कि कढ़ाई में मिक्सचर ठंडा होने में आधा घंटा लगेगा और दूसरा, अगर आपके पास मेज़रमेंट के लिए कोई कप नहीं है तो उसकी जगह आप उसी तरीके से कोई भी कटोरी या बर्तन यूज़ कर सकते हो उसी मेज़रमेंट के साथ जैसे मैंने कप का किया है, और आपकी मिठाई बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। ये देखिए सिर्फ आधा घंटा हुआ है। हलवाई बोलते हैं कि इसको सेट होने में दो घंटे लगते हैं, लेकिन हमारी जो बर्फ़ी है वो केवल आधा घंटे में सेट हो गई नारियल का बुरादा डालने पर। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जाने से पहले आप सब्सक्राइब ज़रूर करना, साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाना, जिससे आपको आने वाली ऐसी रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस मिल सके। तो आप भी रक्षाबंधन पर ये मिठाई बनाइए और लोगों की तारीफ़ बटोरिए। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।